हेलो बच्चों, मेरी पाठशाला में आपका स्वागत है। आज हम चैप्टर 11 पेरीमीटर एंड एरिया में सर्कल का एरिया कैसे कैलकुलेट करते हैं वो समझेंगे। तो पिछले वीडियो मैंने आपको बताया था सरकमफ्रेंस। सरकमफ्रेंस क्या है, उसकी बाउंड्री की लंबाई कितनी है, और बाउंड्री की लंबाई हम कैसे ढूंढते हैं, बाई फॉर्मूला का टू पाई आर, जहाँ पाई मतलब है फिक्स्ड वैल्यू है इसकी ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, इसकी वैल्यू कभी चेंज नहीं होती, पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। तो हमें रेडियस मालूम है या डायमीटर मालूम है तो हम सरकमफ्रेंस ढूंढ लेंगे। तो अब इसका हम एरिया कैसे पता लगाएंगे? तो मान लीजिए ये हमारे पास एक सर्कल है, ऐसे ही सर्कल है, इसके हम आठ सेक्टर बना लें और इनको काट लें। यहाँ से मान लो काउंट किया one two three four five six seven eight, तो एट सेक्टर से हमने काट लिए। तो अभी देखिए जो सेक्टर वन का जो पेरीमीटर है और दूसरा पेरीमीटर है तीन है चार, यहाँ तक इसका हाफ पेरीमीटर हुआ क्योंकि आधा सर्कल है ये। मान लो ये 22 सेंटीमीटर था तो इतने की लंबाई कितनी होगी, 11 सेंटीमीटर, और इसकी भी लंबाई होगी 11 सेंटीमीटर, और इसका रेडियस कितना है वो 7 सेंटीमीटर है। ये वाला जो है बिल्कुल ऐसा ही है, ये 22 सेंटीमीटर है, उसका रेडियस है 7 सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये 22 को हमने दो भाग में डिवाइड कर दिया। तो अभी अगर इन आठ पीसेस को हम ऐसे अरेंज करें, ये एक पीस है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, ये चौथा, पांचवा, छठा, सेवन्थ, एट, ऐसे काट के हम अरेंज कर दें तो ये किस्म की पैरेललोग्राम बन जाती है। एग्जैक्ट नहीं है लेकिन पैरेललोग्राम है, जिसकी ये चौड़ाई है और ये इसकी लंबाई है। लंबाई कितनी है, हाफ, ये जो लंबाई है 11 है नीचे और ऊपर भी 11 है, और ये 7 सेंटीमीटर है। ठीक है, इसके आठ पीस काट के हमने एक दो तीन चार ऐसे पीस अरेंज कर लिए। तो ये जो लंबाई है ये नीचे आ गई और ये वाली लंबाई ऊपर आ गई, टोटल 22 सेंटीमीटर हो गया। अभी अगर इसके हम नंबर बढ़ाते जाएं सेक्टर को, आठ के बदले हम इसके मान लो 64 पीसेस कर दें या 128 पीसेस कर दें, तो वो जो 128 पीसेस लगेंगे तो बिल्कुल ऑलमोस्ट स्ट्रेट लाइन बन जाएगी ऐसे। अगर इसके 128 पीसेस किए, ये बीच में आपको जो गैप दिख रहे हैं ना, स्ट्रेट लाइन नहीं दिख रही है, वो जैसे हम इसके पीसेस बढ़ाते जाएंगे वो धीरे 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 स्ट्रेट लाइन बन जाएगी।
मान लीजिए इसके वहाँ 128 पीसेस कर दें इसके, तो चौंसठ पीसेस इधर लगेंगे, चौंसठ नीचे लगेंगे, टोटल 128 पीस हो जाएंगे इतने सर्कल के। तो 128 पीसेस जब हमने लगा दी ऐसे बिल्कुल बारीक बारीक करके, तो इसकी लंबाई कितनी होगी? 11 सेंटीमीटर, क्योंकि ये आधा पोर्शन है। इसके हमने चौंसठ पीस किए और इसके भी चौंसठ पीस किए हमने, तो नीचे 11 सेंटीमीटर। तो इसको हमने काट काट के छोटे पीस करके स्ट्रेट लाइन में लगा दिया और उनको भी काट काट के स्ट्रेट लाइन में लगा दिया। 11 11, और ये कितना होगा? 7 सेंटीमीटर, क्योंकि ये जो चौड़ाई है ये यहाँ पे आ रही है, ये देखिए ना, ये चौड़ाई 7 सेंटीमीटर। ये पीस ऐसे लगा, मैं आपको ऐसे आपको बना के दिखाता हूँ, ये ऐसे लगा। तो ये इसकी जो रेडियस है वो उसकी चौड़ाई हो गई। तो वही जब यहाँ पे करेंगे 64 पीसेस कर दिए इसके भी और इसके भी, ये 11 सेंटीमीटर, 11 सेंटीमीटर, 7 सेंटीमीटर, तो ये बन गई रेक्टेंगल। तो रेक्टेंगल का तो हमने सीख लिया था एरिया कैसे निकालते हैं। रेक्टेंगल क्या होता है? लेंथ इंटू ब्रेड्थ। रेक्टेंगल का एरिया से निकलता है। तो हमने एक स्क्वायर जो शेप थी, मान लीजिए ये वाला है, इसको हमने 128 पीसेस में काट के ऐसे अरेंज कर दिया कि ये बन गया एक स्क्वायर। इतना ही एरिया है, यही एरिया इसमें पूरा कवर हो गया। एरिया बढ़ा नहीं ना कम हुआ। तो जो इस सर्कल का एरिया है वही इस स्क्वायर का एरिया है। सिर्फ हमने इसको काट काट के और रीअरेंज करके इसकी शेप बना अलग अलग कर दी। तो लेंथ क्या है इतनी, लेंथ इसकी कितनी है? 11 और 7 88। लेकिन हमें तो फॉर्मूला बनाना है, तो फॉर्मूला कैसे बनता है? हमें मालूम है कि पूरा सरकमफ्रेंस कितना होता है, 2 पाई आर. पूरा सरकमफ्रेंस कितना होता है? 2 पाई आर. अभी हमने सीखा था पिछले वीडियो में। तो हाफ अगर ये 2 पाई आर में दो पार्ट में डिवाइड कर दिया तो ये कितना होगा? ये होगा पाई आर और ये भी पाई आर, क्योंकि इसको दो भाग में हमने डिवाइड कर दिया। पाई आर ऊपर है प्लस पाई आर नीचे है, आधी लंबाई ऊपर है और आधी लंबाई नीचे है। ये लंबाई है पाई आर, ये लंबाई है पाई आर, दोनों को ऐड करेंगे तो 2 पाई आर बन गया, टोटल लंबाई बनी। और ये कितनी चौड़ाई है? ये रेडियस जितनी चौड़ाई है, इसका रेडियस है आर।
तो अभी हमने क्या मल्टीप्लाई करना है? हमने मल्टीप्लाई करना है लेंथ है पाई आर, ये इस रेक्टेंगल की लंबाई है। ये रेक्टेंगल कैसे बनी? हमने सर्कल को 128 पीसेस में काट के रीअरेंज कर दिया। उस रेक्टेंगल की लंबाई कितनी है? पेरीमीटर का आधा पाई आर, और इसकी चौड़ाई कितनी है? आर। तो pi r, r into r क्या होता है? Are square. तो ये फॉर्मूला बनता है हमारा एरिया निकालने का। किसी भी सर्कल का एरिया निकालना है, अब इसको मैं मिटा देता हूं ताकि आपको मैं कुछ क्वेश्चंस भी करके समझा दूं। ये पाई आर स्क्वायर निकला कैसे, ये मैंने आपको समझाया था कि एक सर्कल को हमने ब्रेक कर दिया 128 पीसेस में, तो एरिया ऑफ ए सर्कल क्या होता है? पाई आर स्क्वायर. मतलब पाई के साथ हमने मल्टीप्लाई करना है रेडियस को दो बार। ठीक है, मान लीजिए इसका एरिया निकालते हैं, इसका रेडियस है 7 सेंटीमीटर, तो इसका एरिया कितना होगा? इस सर्कल का एरिया होगा 22 upon seven into R. R कितना है? 7 स्क्वायर। 7 स्क्वायर का मतलब क्या होता है? 7 इंटू सेवन इंटू फोर्टी नाइन। तो अब इसको काट देंगे, 154 सेंटीमीटर स्क्वायर। एरिया में हमेशा आपने स्क्वायर लगाना है यहाँ पे यूनिट के ऊपर। तो इस जो ये सर्कल है मेरे पास, जिसका सॉरी इसका डायमीटर 7 था, तो हम चलो मान लेते हैं ये नहीं है, बड़ा सर्कल है जिसका रेडियस 7 है, उसका जो एरिया निकलेगा 154 सेंटीमीटर। तो कोई भी आपको बताया जाए सम जिसमें रेडियस दिया हुआ है तो आप एरिया ढूंढ सकते हैं, एरिया दिया हुआ है तो आप रेडियस ढूंढ सकते हैं, दोनों चीजें कर सकते हैं। ठीक है नहीं, जैसे ही करते हैं, एरिया बताया गया है 154 सेंटीमीटर स्क्वायर सेंटीमीटर, तो इसका रेडियस आपने ढूंढना है। तो हमने क्या लिखा था, area is equal to pi r square. तो एरिया है 154 is equal to 22 upon seven into R square. तो अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, 154 into seven upon twenty two. Cross multiply में ये ऊपर चला जाएगा, वो नीचे आ जाएगा, is equal to R square. तो ये कितना होगा, सेवन से कटेगा, तो R square is equal to forty nine, seven seven ज़ा फोर्टी नाइन, तो आर हो गया सेवन, क्योंकि आर फोर्टी नाइन होता है seven square, R square equal to seven square, R equal to seven centimetre. तो बस मैं आपको एक बार रिवाइज करा देता हूँ, इनका पेरीमीटर और एरिया कैसे निकालते हैं, किस फॉर्मूले से निकालते हैं। तो सरकमफ्रेंस सर्कल का होता है two into pi into R, तीनों को मल्टीप्लाई करना है, और पाई की वैल्यू क्या है, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। और एरिया कैसे निकलेगा, पाई आर स्क्वायर. ये सिंपल फॉर्मूला आपको याद रखना है, आप किसी भी सर्कल का एरिया या सरकमफ्रेंस निकाल सकते हैं। ओके, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you.